नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज मैं आप लोगों को फिर से रावण संहिता के एक ऐसा जानकारी बताऊंगा जिस जानकारी से आपके जीवन में एक अध्यात्म परिवर्तन आएंगे, आपके जीवन में जो किस्मत के आपके बंद ताले हो चुके हैं फिर से खुल जाएंगे। आज की वीडियो में भालू के दांत पहनने की जबरदस्त अलौकिक चमत्कारी का प्रयोग बताऊंगा, जो प्रयोग जानने के बाद कल से आप भालू के दांत पहनना शुरू कर देंगे। लेकिन आपको किसी जानवर को नुकसान करके मार करके इनके दांत हासिल नहीं करना, अगर आपको सौभाग्य से मिल जाते हैं तब जो है इसे आप धारण कर सकते हैं। तो रावण संहिता के आधार पर जानकारी बताऊंगा। रावण बहुत बड़ा विद्वान था, रावण को धर्मशास्त्र की अच्छी जानकारी थी। रावण ने धर्मशास्त्र के आधार पर, तंत्रों के आधार पर नवग्रह मंडल को बंदी बना करके रखा था। उन्हीं के तांत्रिक तांत्रिक किताब जो है रावण संहिता के आधार पर भालू के दांत पहनने के जबरदस्त पावरफुल चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा। अगर आपके पास में भालू के दांत नहीं, फिर भी यह प्रयोग जान लीजिए, हो सकता है आने वाले समय में आपके लिए काम आ जाए। तो देखिए, भालू को रीछ कहा जाता है और जामवंत जो है रिच्छों के राजा थे। भालू की जो नकली दांत हैं आजकल बाजारों में धड़क्के से बिक रहे हैं और भालू के दांत इसलिए बिकते हैं क्योंकि इनके अंदर में अनगिनत चमत्कारी की शक्ति छुपी होती है, इसलिए लोग इसे खरीदने के लिए तरसते हैं। तो कौन कौन सी शक्ति छिपी होती है, इसके धारण करने के बाद क्या परिवर्तन आता है, सारे जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। साथ ही साथ भालू तथा जो वानर हैं भगवान राम के साथ दिए थे, इसलिए भालू के दांत में अनगिनत शक्ति होती है। तो मैं जो जानकारी बताऊंगा ये रावण संहिता के आधार पर जानकारी बताऊंगा। रावण संहिता किताब में यह जानकारी आपको स्पष्ट जो पढ़ने को मिल जाएंगे। कुछ जानकारी जो मैं तांत्रिक किताबों के आधार पे बताऊंगा। अगर आज के वीडियो मिस कर दिए तो सारी जिंदगी पछताना पड़ेगा। इस प्रकार की जानकारी कोई भी नहीं बताते। अगर आपको भालू के दांत भी मिल जाएंगे तो वह दांत आपके लिए कौड़ी जैसा रहेंगे, कोई काम के नहीं रहेंगे जब तक आप इसका प्रयोग नहीं जानेंगे, जब तक आप इसके सिद्धि करने का तरीका नहीं जानेंगे नहीं जानेंगे। सारे जानकारी वीडियो में इस बताऊंगा। सात से आठ मिनट का वीडियो है, सात से आठ मिनट का अपना बहुमूल्य समय जरूर देना। कोई भी जो जानकारी होती व्यर्थ नहीं जाती, अभी नहीं तो बाद में चल करके काम आते हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखना। आइए आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से भालू के दांत किस प्रकार धारण करना चाहिए, कैसे धारण करना चाहिए, मिल जाए तो क्या करना चाहिए, सारे जानकारी इस वीडियो में विस्तार से बताऊंगा। अगर आपको भालू के दांत मिल जाते हैं तो सर्वप्रथम इसे गंगा जल या सादे जल से धो करके इसे गोमूत्र में चार घंटे के लिए रखना होता है। इससे पवित्र होता है और इसकी शक्ति जागृत होती है। केवल भालू के दांत लाए ले आइए और पहनते हैं तो इससे फायदा नहीं मिलेंगे। कुछ हम नियम बता रहे, इस नियम को जानना जरूरी है। मैं तंत्र के आधार पर तथा रावण संहिता के आधार पर जानकारी बताऊंगा। आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं कि गुरुजी कैसे मिलेंगे, तो जो आदिवासी हैं आप इनसे प्राप्त कर सकते हैं, या फिर मृत पड़ा जो भालू है आप इनसे इनके दांत निकाल सकते हैं, लेकिन ये कानूनन जुर्म है। आप अपने हाथों ऐसा ऐसा मत करना, इससे दोष भी लगते हैं। आदिवासी लोग जो है रखे हुए होते हैं, इनसे प्राप्त कर सकते हैं। क्या स्त्री पहन सकती हैं? बिल्कुल स्त्री पहन सकती हैं। कैसे पहने? जैसे गले में आप ताबीज पहनते वैसे पहन सकते हैं। कौन से दिन पहने? तो शनिवार सूर्य उदय के बाद इसे धारण करना होता है। अलौकिक चमत्कार होते हैं हमारे शरीर में। पहनने के फायदे वीडियो के आखिरी में बताऊंगा। इसे सीधे कैसे करें ये जान लीजिए। तो इसे लकड़ी के बाजोड़ में रख करके काला कपड़े बिछाना होता है और उस पर इसे आपको रखना होता है। और आपको काले कलर की कुमकुम, रोली, काले कलर की पुष्पा और इसके बाद अक्षत, ये सब चीज चढ़ाने होते हैं तो ये जो है जागृत हो जाते हैं। बस इस सारे चीज चढ़ाइए, बिल्कुल ही जागृत हो जाते हैं। क्या बच्चे को पहना सकते हैं? हाँ बिल्कुल, जिन बच्चे को ज़्यादा ज़्यादा नज़र दोष रखते हैं ऐसे बच्चे को पहना सकते हैं। किस धातु में इसे पहने? तो चांदी की जो धातु है उसमें अगर आप इसे पहनते हैं इसे, इसे अति उत्तम माना जाता है। और काले कलर की ही रस्सी का प्रयोग करना होता है। इसके जो दांत है भालू की, इसमें दोष रहते हैं। इसके दोष को दूर करने के लिए गोमूत्र में इसे चार घंटे के लिए डुबाना होता है। गोमूत्र में चार घंटे के लिए डुबाते हैं तो जितने भी गंदे चीजों खा, को खाए हुए होते हैं, इनके दांत में जो दोष होते हैं वह दूर हो जाते हैं। या फिर अगर गोमूत्र नहीं मिल पाते तो इसके स्थान पर गंगा जल का भी प्रयोग कर सकते हैं। चार घंटे के लिए गंगा जल में डुबा करके रखना होता है, इसी इनके दोष दूर होते हैं। हमारे चैनल का मकसद किसी जीव को नुकसान पहुंचाना नहीं। हमारे चैनल का मकसद prachin gyan में जो छुपी जानकारी है, जो गूढ़तम जानकारी रहस्य है, वो आप सभी लोगों को हम पहुंचाने के प्रयास करते हैं prachin gyan चैनल के मकसद से। अगर आप भालू को मार करके इनके दांत धारण करने की कोशिश करेंगे तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं। हमारे चैनल में बस जानकारी आप, आप लोगों के साथ में जानकारी शेयर की जा रही, साझा की जा रही। तो रावण संहिता के आधार पर जानकारी बता रहा हूँ। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आइए जानते हैं कि भालू के दांत अगर आपको मिल जाते हैं तो इसे क्या क्या चमत्कारिक फायदा ले सकते हैं, कौन कौन सा बेनिफिट होते हैं, कौन कौन सा चमत्कारिक हमें हमारे शरीर में पैदा होने लगते हैं, इसके धारण करने के बाद कौन कौन सा अलौकिक शक्ति आने लगती है। तो इसके धारण करने के बाद भाग्य बलवान हो जाता है। अगर किसी के भाग्य एकदम कमजोर, कई लोग बोलते हैं ना कि हमारे भाग्य बिल्कुल ही खराब है, हम जहां भी जाते हैं हमारे किस्मत फूटी हुई है, हमारे तरक्की नहीं हो पाते, तो अगर ऐसे व्यक्ति भालू के दांत धारण कर ले तो भाग्य बलवान हो जाते हैं, धन संपत्ति वैभव सब कुछ आने लगते हैं। भाग्य बलवान करने के लिए भालू के दांत जरूर धारण करें। बहुत से जो रिच हैं, रिच लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, ऐसे लोग ये कीमती कीमती चीजों को धारण किए होते हैं, लेकिन इनके बारे में हमें पता नहीं होता। तांत्रिक वस्तु में लक्ष्मी को खींचने की अद्भुत पावर होती है, माने या ना माने, लेकिन जो तांत्रिक वस्तु हैं ये लक्ष्मी को अपनी तरफ आकर्षित करता है। जिस प्रकार जो चुंबक है ये लोहे को खींचने का काम करता है, ठीक उसी प्रकार जो ये तांत्रिक वस्तु है ये लक्ष्मी को आकर्षित करने का काम करते हैं। देखिए लक्ष्मी किसी का नहीं है, चाहे राक्षस है, राक्षस के पास भी आपने देखा होगा, पहले जो राक्षस थे धन वैभव से परिपूर्ण थे, जो देवताओं थे वो भी धन वैभव से परिपूर्ण थे, मानव वो भी थे। तो देखिए जो लक्ष्मी कभी स्थिर नहीं होती, किसी का नहीं होता। तो लक्ष्मी को आप जो है ये तांत्रिक वस्तुओं से खींच सकते हैं, आ जाते हैं। दूसरा देखिए, अगर जो भी आपके दुश्मन है आपको परेशान करते हैं, तो अगर भालू के दांत धारण करते हैं तो दुश्मन आपसे डरने लगते हैं, आपसे शत्रुता नहीं करते, डरने लगते हैं। ऐसा भी माना जाता है कोर्ट कचहरी का मामला मामला चल रहा है और उसमें विजय प्राप्त करना चाहते हैं तो जो है आप जो है भालू के दांत अवश्य धारण करें। इससे कोर्ट कचहरी में आपको विजय की प्राप्ति होता है। भालू के दांत धारण करने के बाद हमें विजय की प्राप्ति होता है। तंत्र मंत्र जादू जादू टोने का असर समाप्त करने के लिए भी इसे धारण करना होता है। ऐसा भी माना जाता है जो व्यक्ति तंत्र मंत्र जादू टोना ये जो नकारात्मक शक्ति इनके प्रभाव से ग्रसित रहते हैं, अगर ऐसे व्यक्ति को भालू के दांत पहना दिया जाए तो ऐसे व्यक्ति के ऊपर में फिर दोबारा जो है तंत्र मंत्र जादू टोना नहीं लगते हैं। ऐसे व्यक्ति इन्हीं सारे दोषों से मुक्त रहते हैं। इसलिए बहुत से लोग इसे धारण करना अच्छे समझते हैं, क्योंकि अधिकतर लोग इन्हीं चीजों से ग्रसित रहते हैं। भालू जितना ताकत शरीर में आ जाते हैं इसके दांत धारण करने के बाद, जैसे भालू की जितनी भी ताकत होती है वो सारे ताकत इसके दांत धारण करने के बाद सिद्ध करके धारण करने के बाद आपके शरीर में आ जाते हैं। और भालू से डरने वाले जितने भी जानवर होते हैं, जैसे कि कुत्ता है, सियार हैं, जो भी भालू से जितने भी डरने वाले जीव हैं, ये सारे जीव आपसे डरने लगते हैं। भालू से डरने वाले मनुष्य भी हैं, तो मनुष्य भी आपसे बैर बिल्कुल ही नहीं रखेंगे, डरने लगते हैं। शरीर में इस प्रकार की अलौकिक शक्ति आ जाती है। इसके नाखून अगर आपको मिल जाते हैं, इसके नाखून अगर आप धारण करते हैं तो छोटे बच्चे को पहना दीजिए, चांदी की ताबीज में भर करके या स्वयं पहन सकते हैं, तो इसे नजर दोष नहीं लगते। कई लोगों को छोटे छोटे जो है थोड़ी थोड़ी देखना छोटे बच्चे को नजर दोष लगना शुरू हो जाते हैं। तो रावण संहिता में बताया गया है कि भालू के नाखून को अगर छोटे बच्चे को पहना दे या स्वयं पहन ले तो नजर दोष नहीं लगते। नजर दोष बचने के लिए इससे अच्छा उपाय दुनिया में कोई नहीं है। इसके पहनने के बाद प्राय सभी लोग बात मानने लगते हैं। जो लोग आपसे बात नहीं मानते, आपकी बात का विरोध करते हैं, ऐसे व्यक्ति भी भालू के दांत पहनने के बाद आपकी बात मानना शुरू कर देते हैं, आपकी बातों का जो है विरोध नहीं करते। इसके पहनने से साधक को गुप्त खजाना और काले धन स्वतः ही प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं। गुप्त खजाना मतलब जो गड़ा हुआ खजाना है, ये स्वप्न के माध्यम से दिखने लगते हैं, आभास होने लगते हैं कि फलान जगह में गड़ा हुआ धन है। इस प्रकार की जो गुप्त खजाना ये दिखने लगते हैं और धन स्वतः ही प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं। यानी कि किसी न किसी मार्ग से अगर भालू के दांत धारण करते हैं तो आपके जीवन में, आपके जो कहा जाए किस्मत में धन आना शुरू हो जाते हैं। किसी न किसी मार्ग से धन आएंगे, बहाने मार करके आएंगे, लेकिन धन आना शुरू हो जाते हैं। मेहनत के साथ साथ अगर आप इसे धारण करते हैं तो फिर ये सोने पे सुहागे हैं। डरपोक व्यक्ति अगर इसे धारण करे तो साहसी बन जाते हैं, बहादुर हो जाते हैं। और डरपोक व्यक्ति को मैं बोलना चाहूंगा, अगर सौभाग्य से भालू के दांत मिल जाते हैं तो अवश्य धारण करना चाहिए। इसे डरपोक व्यक्ति जो है साहसी बन जाते हैं, बहादुर हो जाते हैं। इसे हमेशा जो है चांदी की ताबीज में ही धारण करना चाहिए, तब फलकारी होता है। और शनिवार के दिन पहनना चाहिए, काले कलर की रस्सी का प्रयोग करना चाहिए। और शनिवार के मैं समय भी बता देता हूँ, सूर्य उदय के दो घंटे बाद अगर आप इसे धारण करते हैं तो इसे बहुत ही उत्तम माना जाता है। जो भालू हैं इसे रिच कहा जाता है, इसके अंदर में अनेक ताकत होते हैं, अनेक शक्तियां होती हैं। इसे इसलिए आज आप भी आ, आपने देखा होगा बाजार में जो है भालू के दांत धड़क्के से बिकते हैं, बिकते हैं, धड़ल्ले से बिकते हैं, लेकिन वो सब फेक होते हैं, डुप्लीकेट होते हैं। ओरिजिनल हमने आज की इस वीडियो में भालू के दांत पहनने के अलौकिक एवं चमत्कारिक प्रयोग बताए हैं। कुछ जानकारी हम बताए हैं वो रावण संहिता के आधार पर बताए हैं, कुछ जानकारी जो बताए हैं प्राचीन तांत्रिक किताबों के आधार पर जानकारी बताए हैं। तो यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार के अच्छे अच्छे वीडियो आपको भी निरंतर prachin gyan की जानकारी मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई आपके मन में सवाल रह गए हैं तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछें। ऑनलाइन आने पर मेरे द्वारा या मेरे टीम के द्वारा आपकी मदद की जाएगी। और अगर आपके पास में कोई सवाल है, कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। वो सजेशन की बिल्कुल हम वीडियो बना करके जानकारी साझा करेंगे। कोई अच्छी जानकारी आपके पास में तो वो जानकारी बताइए, आने वाले वीडियो में आपके द्वारा बताया गया जानकारी हमारे चैनल prachin gyan में साझा की जाएगी। तो आज की जानकारी पर समाप्त करते हैं। यह जानकारी कैसा लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।